नमस्कार, मेरा नाम है भरत ए ताराचंदानी, अजमेर राजस्थान से बिलोंग कर रहा हूँ। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि लॉकडाउन में जब लोग अपने घरों पर हैं, जब प्रशासन की अनुमति नहीं मिल रही है, तो गरीब तबके के परिवार वालों के लिए
Delhi World Public School, India number one emerging school, जहां है academics, sports and performing arts का बेहतरीन combination।
Admissions open from pre-nursery to 9th.
परेशानी हो रही है रोज़मर्रा की ज़िंदगी जीने के लिए, उन तक खाने पीने की चीज़ें पहुँचाने में बड़ी परेशानी हो रही है। कुछ संस्थानें आई हैं इस मुहिम में आगे और परेशानी फिर भी हो रही है क्योंकि जनसंख्या इतनी ज़्यादा है और गरीब तबके के परिवार इतने ज़्यादा हैं कि वहाँ तक चीज़ें पहुँचाना बहुत आसान नहीं है, क्योंकि ये अपने आप में बहुत बड़ी चेन और बहुत बड़ा सिस्टम है। लेकिन बशर्ते आप अपने घर में सुरक्षित रहें, सतर्क रहें और सबसे ज़रूरी चीज़, बार बार सैनिटाइज़र से हाथ धोते रहें, ये बताने की कोई आवश्यकता नहीं क्योंकि ये सब चीज़ें ऑलरेडी बहुत चल रही हैं। तो गरीब तबके के परिवार कैसे जी रहे हैं, कैसी परेशानी उन्हें फेस करनी पड़ रही है, आप उनसे जाकर पूछिए कि किस तरह के हालातों से उनका टाइम निकल रहा है। और ये सब बहुत लंबा जाने वाला है, छोटी मोटी चीज़ नहीं है, बहुत लंबा जाएगा। तो कोशिश करिए, इस मुहिम में जुड़िए, गरीब लोगों की मदद करिए, उन संस्थानों से जुड़िए जो गरीब लोगों तक ये चीज़ें पहुंचाने का काम कर रही हैं। मैंने एक कविता लिखी थी कुछ समय पहले जो आज के हालातों पर पूरी सटीक बैठती है। वो कविता कुछ इस तरह से थी कि न महंगा कमरा, न महंगी चद्दर, न गर्म बिछोना होता है, और ठेले पर गहरी नींद का भी रूप गिनोना होता है। ऐसा वो नहीं सोचता जो ठकार कर अक्सर रातों में तन्हा अक्सर रो जाता है। ऐसा हम सोचते हैं, ऐसा आप सोचते हैं कि फटे पुराने कपड़ों में कैसे वो ठेले पर चैन की नींद सो जाता है। दरअसल वो खुद नहीं सोता, अक्सर मजबूरी गरीबी उसे ठेले पर सुलाती है और हम कभी शायद महसूस नहीं कर सकते कि गरीबी कैसे कैसे खून के आंसू रुलाती है। मेरे शहर के कुछ धन्ना सेठों के पैर की जूती ये बन जाता है। मायूसी आखिर क्या होती है, अक्सर मुझे इनका चेहरा बताता है। वो दिन रात अपना ठेला नहीं, ठेले की एवज में दरअसल अपना पूरा घर खींचता है। सूखी रोटी, फटे जूते और फटे कपड़ों में अपनी बगिया के फूलों को सींचता है। लाखों के मुनाफे में इनका भी हाथ होता है, फिर जाने कितने दर्द ये सह जाते हैं और उसे बीमार होने का हक भी नहीं है साहब, उसके बच्चे भूखे रह जाते हैं। अक्सर ऊंच नीच के चक्कर में हम इंसानी धर्म कितना निभाते हैं। फटे कपड़े पुराने जूते देखकर हम भी तो साहूकारी जताते हैं। थकार कर जब वो रात को अकेला हो जाता है तो ठेले पर अपने सबसे करीबी साथी उस कुत्ते को भी सुलाता है। तो महंगे बिस्तर पर सारी रात हमें जब चैन की नींद तक नहीं आती, ये ठेले पर बेहद सुकून से सोता है, इसे खबर तक नहीं लगती रात कि कैसे रात से सुबह हो जाती है। एक वक्त का खाकर जब वो दूसरे वक्त का सोचता है तो गरीबी का हर लम्हा साहब इसे भगा भगा के नोचता है। न महंगे खिलौने, न महंगे कपड़े, न महंगा खाना तक ये बच्चों को दे पाता है। ये वो होता है साहब जो तुम्हारी और हमारी दुकानों को चलाता है। दो वक्त की सूखी रोटी ढकने को छत और इज्जत से ढकने को फटे पुराने कपड़े मिल जाते हैं, तब ये सुकून से जीते हैं साहब, और उसी सुकून से ये लोग मर जाते हैं। जब आठ डिग्री के सर्द रातों में अक्सर हमारे बच्चे हीटर में रो जाते हैं, तब उन्हीं सर्द रातों में अखबारें इनकी चद्दर बनती है और खाली कार्टून इनका बिछोना बन जाते हैं। तो खुदा के वास्ते कभी इन्हें ठेले या चबूतरे पर सोता देखो तो रुक कर इन्हें थोड़ा सा प्यार ज़रूर देना। बस एक गुजारिश है साहब, अगर कुछ न कर सको ना तो दो वक्त का निवाला उन्हें दे देना, क्योंकि ठेले की नींद पर सोने वालों के धर्म ईमान तो होते हैं, और जद्दोजहद में हम भूल जाते हैं ये भी खुदा के बने इंसान ही तो होते हैं। इसे शेयर कीजिए, क्योंकि आज की जो स्थिति है, जो जो अभी माहौल चल रहा है, जो वर्तमान में माहौल बना हुआ है, इस माहौल में उन गरीब परिवार वालों के लिए हमसे ज़्यादा मुश्किलें हैं। हम उतने ज़्यादा दुखी नहीं जितना हम रो रहे हैं, क्योंकि परिवार में खाने के लिए हमारे पास सब चीज़ें हैं। ख्याल रखें, सतर्क रहें, अपनी हिफाजत करें, आसपास के लोगों की कोशिश करें, सुरक्षित रहकर मदद करें। बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत नवाजिश, नमस्कार।
नमस्कार, मैं हूं अमिताभ बच्चन। देखिए, हम सब मिलकर नोवल कोरोना वायरस या कोविड 19 को फैलने से रोक सकते हैं। इसके लिए हमें बचाव के कुछ तरीके अपनाने होंगे। खांसते या छींकते समय हमेशा अपने मुंह को रुमाल से या टिश्यू से ढकें। इस्तेमाल किए हुए टिश्यू को तुरंत ढक्कनदार कचरे के डब्बे में डाल दें। अपनी आंख, नाक और मुंह को हाथ से न छुएं। आप अपने हाथों को समय-समय पर साबुन और पानी से लगभग 20 सेकंड तक धोएं। भीड़ भाड़ वाली जगह पर जाने से बचें। अगर आपको खांसी, बुखार या सांस लेने में तकलीफ हो रही है तो आप दूसरों से दूरी बनाए रखें। ऐसे लक्षण दिखने पर तुरंत तुरंत अपने डॉक्टर से सलाह लें। अस्पताल में आप अपने मुंह पर मास्क या रुमाल जरूर रखें। अधिक जानकारी के लिए स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय की एक हेल्पलाइन है शून्य एक एक दो तीन नौ सात आठ शून्य चार छह। अपनी सुरक्षा के लिए हमारी मदद कीजिए।